Welcome back to the channel student. तो आज हम लोग करने वाले हैं Class 10th का हिंदी ए का set 4, ठीक है। सेट 1 2 3 कंप्लीट हो गया हिंदी का, इंग्लिश का भी कंप्लीट हो गया है। आप प्लेलिस्ट पे जा कर के चेक कर लेंगे, ठीक है। और प्लेलिस्ट का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगा। तो अब हम लोग करते हैं इसमें set 4 में जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंस्ट्रक्शन तो आप लोगों को पता ही है, सामान्य निर्देश जो दिया हुआ है। बाकी आप लोग के लिए जानकारी के लिए बता दें, यूट्यूब पे अवेलेबल यही एक ऐसा चैनल है जो आपको 9th का 10th का मॉडल सेट प्रैक्टिस वो भी डिटेल में करवा, करवाया जाता है। तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। चलिए स्टार्ट करते हैं, हम लोग पढ़ते हैं अभी फर्स्ट वाले गद्यांश को। दिया हुआ है कि मनुष्य जन्म से ही अहंकार का इतना विशाल बोझ लेकर आता है कि उसे दृष्टि उसके मतलब उसके दृष्टि सदैव दूसरों की बुराई पर ही टिकती है, ठीक है। अहंकारी व्यक्ति हमेशा दूसरों का बुराई करता है। आत्मनिरीक्षण को भूलकर साधारण मानव जो निंदा में ही अपना जीवन बिताना चाहता है, इसके मूल में उसकी ईर्ष्या की दाहक दुष्प्रवृत्ति कार्यशील रहती है। दूसरों की सहज उन्नति को मनुष्य अपनी ईर्ष्या के वशीभूत होकर पचा नहीं पाता है और उसके गुणों को अनदेखा करके केवल दोषों और दुर-, दुर्गुणों को ही प्रचारित करने लगता है, ठीक है। बहुत अच्छा ये पैसेज दिया हुआ है, ये रियल लाइफ से रिलेटेड, ध्यान से आप लोग गौर कीजिएगा। इस प्रक्रिया में वह इस तथ्य को भी विस्मृत कर बैठता है कि ईर्ष्या का दह-, दाहक स्वरूप स्वयं उसके समय, स्वास्थ्य और सद्वृत्तियों के लिए कितना विनाशकारी सिद्ध हो रहा है। पर निंदा को हमारे शास्त्रों में पाप बताया गया है। निंदा करना पाप ही है। वास्तव में मनुष्य अपनी न्यूनताओं और दुर्गुणों, दुर्गुणों की ओर दृष्टि उठाकर देखना भी नहीं चाहता, क्योंकि स्वयं को पहचानने की यह प्रक्रिया उसके लिए बहुत कष्टकारी है, ठीक है। अब चलिए इससे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन आंसर को। पैसेज तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, मतलब लेट जो वर्ड दिया गया हुआ है, जो शब्दों का प्रयोग किया गया है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट है, बाकी पैसेज बहुत अच्छा है। देखिए क्वेश्चन है कि मनुष्य का जन्म किसके बोझ के साथ हुआ है, तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, अहंकार के साथ हुआ है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन देखिए कि दूसरों की उन्नति को मनुष्य क्यों नहीं देखना चाहता है, क्यों नहीं चाहता है कि दूसरा कोई तरक्की करे, क्योंकि ईर्ष्या भाव के कारण मनुष्य के अंदर जो ईर्ष्या भावना होता है, ठीक है। तो 2 का डी नंबर चूज कर लीजिएगा। तो देखिए थर्ड क्वेश्चन है कि स्वास्थ्य और सदाचार नष्ट हो जाते हैं, तो इसका आंसर आप ए नंबर चूज कर लीजिएगा, ठीक है। उसका फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं कि किसी भूल कर मनुष्य निंदा में ही अपना जीवित जीवन बिताता है, किसे भूल कर, तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा बी, आत्मनिरीक्षण, ठीक है। उसके बाद फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है उन्नति का विलोम शब्द क्या होगा, तो उन्नति का विलोम शब्द अवनति होता है, ठीक है, इसको नोट कर लीजिएगा। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट, आगे भी एक पद्यांश दिया हुआ है, इसको पढ़ करके करना है, तो देख लेते हैं, पद्यांश को भी पढ़ लेते हैं।
नभ में उग आई लौ रंग भरी रेखा एक टेढ़ी सी, जिसको हम इंद्रधनुष कहते हैं। उमड़ घुमड़ कर कभी अभी बादल यह बरसे हैं, महक उठी धरती और फूल पत्ती पौधे सब सरसे हैं। जीवन में इसी तरह दुखी दुख की घटाओं का अंधेरा है, इसके भी पीछे शायद रंगों का घेरा है। एक इसी आस के तर्क पर दुख और दाह हम सहते हैं, जीवन में इसी आकर्षण को इंद्रधनुष हम कहते हैं। देखिए बहुत अच्छा पोएम दिया हुआ है ये। अब आते हैं क्वेश्चन आंसर पे कि बादलों की तुलना किससे की गई है। तो बादलों की तुलना जो की गई है वो जीवन के दुखों से की गई है। ठीक है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, अगर आप समझ पाते हैं हिंदी लिटरेचर को पढ़ करके तो बहुत ईजिली कर लीजिए, बस थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन देता ही है तो उसको कवर करना है। फिर देखिए कवि का जीवन के प्रति दृष्टिकोण कैसा है, जीवन के प्रति दृष्टिकोण कवि का कैसा है ये बताना है। तो कवि जो है वो आशावादी हैं, इसलिए उनका जो दृष्टिकोण है वो आशावादी है। तो सेवन का ए नंबर चूज़ कर लीजिएगा। एट नंबर देखिए, जीवन का इंद्रधनुष कैसे बनता है। तो जीवन का इंद्रधनुष जो है वो आशा और निराशा से बनता है। उसके बाद नाइन नंबर के लिए देखते हैं हम लोग, आशा का विलोम शब्द लिखिए। बहुत इजी है, आशा का विलोम शब्द निराशा हो जाएगा। उसके बाद नभ का पर्यायवाची शब्द क्या है। ठीक है, नभ आकाश, देखिए डी नंबर में आकाश दिया हुआ है तो आकाश चूज कर लीजिएगा। उसके बाद आते हैं हम लोग खंड ख व्याकरण में कि निम्नलिखित में निम्नलिखित में से अकर्मक क्रिया किस वाक्य में है। अकर्मक क्रिया को ढूंढना है आपको। तो देखिए दिया हुआ है गाय घास खाती है, रानी गाना गाती है, बच्चा रोता है और राजू पत्र लिखता है। तो इसमें सी नंबर में देखिए बच्चा रोता है, ये एक अकर्मक क्रिया है, सी नंबर चूज कर लिया। उसके बाद देखिए ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन कि जिसमें कर्ता क्रिया और कर्म तीनों उपस्थित हो वहाँ कौन सी क्रिया, वहाँ कौन सी क्रिया होती है। ठीक है, कर्ता भी हो और कर्ता क्रिया और कर्म ये तीनों होना चाहिए। ठीक है, तो ये आपका होता है सकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया चूज कर लीजिएगा। उसका थर्टी नंबर क्वेश्चन है कि कौन अरुण का अनकार्थिक शब्द नहीं है। ठीक है, नहीं है बताना है अरुण का अनकार्थी शब्द। तो देखिएगा सी चंद्र, चांद अरुण का अनुकार्थी शब्द नहीं है। ठीक है, अरुण का मतलब सूर्य भी होगा, लाल भी होगा, सिंदूर भी होगा। तो आप थर्टीन का सी नंबर चूज कर लीजिएगा। अब फोर्टीन नंबर में आएंगे हम लोग, फोर्टीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि जब समास का प्रथम पद अव्यय और प्र, और प्रधान हो वह कौन सा समास है। तो देखिए ये क्वेश्चन हर सेट में पूछ रहा है, थोड़ा सा घुमा रहा है, बट ध्यान दीजिए अव्यय आ गया तो ये अव्यय भाव समास है। तो फोर्टीन का बी नंबर आप चूज कर लीजिएगा। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन देखिए, विद्यालय विद्या के लिए आलय कौन सा समास है। विद्यालय का समास विग्रह हुआ विद्या के लिए आलय, तो ये कौन सा समास है, तो ये आपका तत्पुरुष समास हो जाएगा, बी नंबर चूज कर लीजिएगा।
उसके बाद सिक्सटी नंबर क्वेश्चन देखिए, नीला है जो अंबर, विग्रह पदों का सही समस्त पद क्या होगा? नीला है जो अंबर, इसका आंसर देखिए नीलांबर हो जाएगा, ये तो बहुत कॉमन सा है। सेवेंटी नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि रचना के आधार पर किस वाक्य में एक प्रधान वाक्य और शेष आश्रित उपवाक्य होता है। ये भी हमको लगता है हर सेट में पूछ ही रहा है, मिश्र वाक्य से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ रहा है, तो ग्रामर अगर आप पढ़ रहे हो तो मिश्र वाक्य पे एक बार जरूर ध्यान दे दें। तो इसका सी नंबर आंसर आप चूज कर लीजिए। उसके बाद एटीन नंबर, समुच्चय बोधक अव्यय के दो प्रमुख भेद कौन से हैं? समुच्चय बोधक अव्यय के भेद बताना है, तो देखिए सी नंबर हो जाएगा समानाधिकरण और व्यतिकरण, ठीक है, तो सी नंबर चूज कर लीजिएगा। उसके बाद आते हैं हम लोग नाइनटीन नंबर क्वेश्चन, पिताजी, पिताजी के द्वारा अखबार पढ़ा गया वाक्य का कौन सा भेद है? ठीक है, कर्तृवाच्य और कर्मवाच्य है। तो देखिए यहाँ पे आपका ये कर्मवाच्य हो जाएगा। अगर रहता पिताजी अखबार पढ़ रहे हैं तो वो अलग है, या पिताजी के द्वारा अखबार पढ़ा जा रहा है तो जो कर्म है उस पर पूरा क्रिया का प्रभाव देखा जा रहा है, तो, तो मतलब यहाँ बी नंबर कर्मवाच्य कर लीजिएगा। उसके बाद ट्वेंटी नंबर है, कर्तृवाच्य के वाक्यों में कर्ता के कार्य की डैश होती है, क्या होती है? तो कर्ता के कार्य की सीधा सा बात है प्रधानता होगा, प्रधानता रहती है, तो ट्वेंटी का ये चूज कर लीजिएगा। उसके बाद आगे आते हैं, फिर से एक गद्यांश दिया हुआ है, और तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान धन्य तुम माँ भी तुम्हारी धन्य चीर प्रवासी में इतर मैं अन्य इसी अति, इस अतिथि से प्रिय तुम्हारा क्या रहा संपर्क, उंगलियां माँ की कराती रही है मधुपर्क, देखते तुम इधर कनखी मार और होती जबकि आंखें चार, तुम अब तुम्हारी दंतुरित मुस्कान मुझे लगती बड़ी ही छविमान। तो तुम्हारी दंतुरित मुस्कान, दैट मीन्स दंतुरित मुस्कान का ये कविता है जिसको आपके लिखे हैं नागार्जुन जी, उसी का है। तो देखिए हम लोग क्वेश्चन आंसर देखते हैं। तो ट्वेंटी वन में दिया हुआ है कि प्रस्तुत काव्यांश के कवि कौन है, तो देखिए इसका आंसर नागार्जुन हो जाएगा। तो ट्वेंटी वन का सी नंबर चूज कर लीजिएगा। फिर आगे देखते हैं ट्वेंटी टू कि दंतुरित का अर्थ क्या होता है, ठीक है, क्या अर्थ है दंतुरित का? तो दंतुरित का अर्थ जो नया नया दांत निकलता है ना उसको कहते हैं दंतुरित। तो डी नंबर चूज कर लीजिएगा। फिर ट्वेंटी थ्री, माँ बच्चे को क्या कराती रही है? तो माँ बच्चे को देखिए वहीं पे था मधुपर्क कराती है, ठीक है, सी नंबर चूज कीजिएगा। फिर ट्वेंटी फोर नंबर में है कि कवि के धन्य, कवि ने धन्य किसे कहा है? देखिए कवि ने धन्य माता पिता, अच्छा माता और पुत्र को कहा है, तो बी नंबर ऑप्शन चूज कर लीजिएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं, बादल किस दिशा की से आ रहे हैं? अच्छा, बादल किस दिशा से आ रहे हैं?
ये बताना है आपको। तो यहाँ देखिए हो जाएगा अज्ञात दिशा से। उसके बाद कहीं सांस लेते हो घर घर भर देते हो, इस पंक्ति का अर्थ क्या है? इस पंक्ति का अर्थ बताना है। इस पंक्ति का अर्थ हो जाएगा आ, कहीं सांस लेते हो तो फागुन की हरियाली महसूस करना। ठीक है, ट्वेंटी सिक्स का बी हो जाएगा। उसके बाद ट्वेंटी सेवन देखिए थोड़ा सा आ गया है। ये हम हमेशा बताते हैं कि जब भी आप पोएम पढ़ें, मतलब कविता पढ़ें, कहानी पढ़ें, तो उसका लेखक का जन्म तिथि और थोड़ा कहाँ जन्मे हैं, एक आध दो साहित्य पुस्तक के बारे में पढ़ें तो अच्छा रहेगा, उससे क्वेश्चन दिया जाता है। तो आगे आपका सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म कब हुआ है, डेट बताना है। तो उनका जो जन्म हुआ है वो 1899 में हुआ है, अट्ठारह सौ निन्यानवे में हुआ है। उसका डी नंबर आंसर चूज़ कर लीजिए। उसके बाद 28 में देखिए, मर्यादा ना लही के माध्यम से सूरदास की गोपियां कौन सी मर्यादा ना रहने की बात की है? तो कौन सी मर्यादा नहीं रहने दी है सूरदास गोपियों का? तो देखिए प्रेम की। तो इसमें ए, ये ए नंबर चूज़ कर लीजिएगा, प्रेम की। अब आगे देखिए एक और पैसेज है, पैसेज थोड़ा लंबा है, आई थिंक आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा तो बहुत अच्छा रहेगा। स्क्रीनशॉट ले करके आप थोड़ा सा कर लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, अगर हम पढ़ते हैं तो थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाएगा। चलिए एक काम करते हैं, थोड़ा स्पीड में पढ़ ही लेते हैं ताकि आप लोगों को भी समझ में आ जाए। हालदार साहब को पान वाले द्वारा एक देशभक्त का इस तरह से मजाक उड़ाया जाना अच्छा नहीं लगा। मुड़कर देखा तो अवाक रह गए। एक बेहद बूढ़ा मरियल सा लंगड़ा आदमी सिर पर गांधी टोपी और आंखों पर काला चश्मा लगाए एक हाथ में एक छोटी सी संदूकची और दूसरे हाथ में एक बांस पर टंगा बहुत सा चश्मा लिए अभी अभी एक गली से निकला था और अब वह एक मतलब अब एक दुकान के सहारे अपने बांस टिका रहा था। तो इस बेचारे की दुकान भी नहीं, फेरी लगाता है। हालदार साहब चक्कर में पड़ गए, पूछना चाहते थे इसे कैप्टन क्यों कहते हैं। ठीक है, क्या यही इसका वास्तविक नाम है? लेकिन पान वाले ने साफ बताया दिया था कि अब वह इसके बारे में और बात करने को तैयार नहीं है। ड्राइवर भी बेचैन हो रहा था, काम भी था और हालदार साहब जीप में बैठकर चले गए। चलिए ठीक है, तो नेताजी का चश्मा ये पाठ है, उसी से लिया गया है। देखिए क्वेश्चन क्या है आपका कि हालदार साहब को क्या अच्छा नहीं लगा। तो इसमें देखिए आपका पान वाले द्वारा देशभक्ति का देशभक्त का मजाक उड़ाया जाना, तो इसका डी नंबर आंसर आप चूज कर लीजिएगा। फर्स्ट लाइन में ही दिया हुआ है पैसेज में, अगर आप देखिए तो फर्स्ट में ही हालदार साहब को पान वाले के द्वारा एक देशभक्त का इस तरह मजाक उड़ाया जाना अच्छा नहीं लगा। तो कॉमन ही ईजी है, है तो लिटरेचर आपके टेक्स्ट बुक से ही, पाठ्य पुस्तक से ही है, बट उतना हार्ड नहीं है। थोड़ा सा ध्यान दिए अगर आप पढ़ें तो, तो बहुत ईजी से बन जाएगा। चलिए, बूढ़ा मरियल सा लंगड़ा आदमी कौन था? तो अभी देखिए हम लोग कैप्टन था, तो सी नंबर चूज़ कर लीजिए थर्टी का।
थर्टी वन का देखिए, कैप्टन क्या काम करता था? तो कैप्टन क्या करता था? तो वो तो फेरी लगाता था। तो थर्टी वन का सी नंबर, फेरी लगा के चश्मा बेचता था। उसका थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है कि हलदार साहब पान वाले से क्या जानना चाहते थे? तो क्या जानना चाहते थे? तो डी नंबर देखिए, कैप्टन के बारे में जानना चाहते थे, तो डी नंबर चूज़ कर लीजिए। उसके बाद आगे आते हैं हम लोग थर्टी थ्री में, हम्म, लेखक बाल गोविंद भगत की किस विशेषता पर अत्यधिक मुग्ध था? वो लेखक जो है वो बाल गोविंद भगत का कौन सा विशेषता है उसके बारे में बताना है। तो देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा मधुर गान। बहुत बाल गोविंद भगत अच्छा गाते थे तो मधुर गान। फिर थर्टी फोर, बाल गोविंद भगत पाठ के आधार पर बताइए रोपनी किसे कहते हैं? रोपनी, तो रोपनी तो बहुत कॉमन सा चीज़ है, अगर आप लोग गांव में रहने वाले तो आप लोग पता होगा कि धान की रोपाई को रोपनी कहते हैं, तो बी नंबर चूज़ कर लीजिएगा। थर्टी फाइव देखिए, बाल गोविंद भगत के संगीत को लेखक ने क्या कहा है? तो क्या कहा है? तो देखिए जादू कहा है, ठीक है, तो ए नंबर चूज़ कर लीजिए। अब थर्टी सिक्स देखिए, बाल गोविंद गोविंद भगत कौन से माह में प्रभातियाँ शुरू कर देते हैं? तो कौन से महीने में शुरुआत करते थे? तो देखिए कार्तिक में, कार्तिक माह से वो शुरुआत कर देते थे, तो डी नंबर चूज़ कीजिए थर्टी सिक्स का। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, एक और गद्यांश है आपका, चलिए इसको भी रीड कर ही लेते हैं। जब कभी मैया हमें अचानक पकड़ पाती तब हमारे लाख छटपटाने पर आने पर भी एक चुल्लू कड़वा तेल हमारे सिर पर डाल देती थी। हम रोने लगते और बाबूजी उस पर बिगड़ खड़े होते, पर वह हमारे सिर में तेल बोथ कर हमें उबट कर ही छोड़ती थी। फिर हमारी नाभि और लीलार में काजल की बिंदी लगाकर चोटी गूंथती और उसमें फूलदार लट्टू बांधकर रंगीन कुर्ता टोपी पहना देती थी। हम खासे कन्हैया बनकर बाबूजी की गोद में सिसकते सिसकते बाहर आते थे। ये देखिए माता का आंचल जो पूरक पाठ्य पुस्तक में दिया हुआ है उसी का है। हर अभी देखिए ये चार सेट के हम लोग फोर्थ सेट है, उस उसमें भी ये माता का आंचल से क्वेश्चन और वो कैप्टन नेताजी का चश्मा से क्वेश्चन हमेशा पूछा जा रहा है। तो ये दोनों को आप लोग एक बार डीप स्टडी कर ले, लाइन बाय लाइन जरूर कर लें, क्योंकि लाइन बाय लाइन अगर कीजिएगा तो बहुत ईजिली क्वेश्चन आंसर हो जाएगा। अभी देखिए क्वेश्चन देखते हैं कि प्रस्तुत कहानी के लेखक कौन है, ठीक है। तो देखिए शिव पूजन सहाय है, तो ए नंबर चूज कर लीजिएगा। थर्टी एट, लेखक की माँ काजल कहाँ लगाती थी? तो अभी पढ़े हम लोग, काजल जो लगाती थी वो आपका नाभि या लीलार है, तो ए नंबर चूज कर लीजिएगा, नाभि और लीलार में। उसके बाद माँ चोटी में लेखक को क्या बांध देती थी? तो चोटी में क्या बांध देती थी? तो देखिए फूलदार लट्टू। उसके बाद लास्ट है फोर्टी नंबर क्वेश्चन, लेखक किसकी गोद में सिसक कर बाहर आता था? तो बाबूजी की गोद में सिसक कर बाहर आता था, तो फोर्टी का बी नंबर चूज़ कर लीजिएगा। देखिए आपका हिंदी का जो है आपका आज सेट फोर पूरा कंप्लीट हो गया है। और बस आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और साथ ही चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि अभी भी फिफ्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट लोग हैं जो बिना सब्सक्राइब किए देख रहे हैं। तो बस यही कहना चाहूँगा कि वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगता है, आप लोगों को कुछ नहीं सब्सक्राइब करना है, सब्सक्राइब करने में पैसा नहीं लग रहा, कुछ नहीं लग रहा है, आपको यहाँ फ्री एजुकेशन हर कुछ मिल जा रहा है। तो बस एक ज़रूर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और फ्रेंड लोगों के पास भी शेयर करें, ताकि फ्रेंड लोग भी, आप फ्रेंड लोगों को भी थोड़ा सा हेल्प मिल सके। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।